Welcome back to the channel guys. आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में, शुद्ध हिंदी सरल भाषा में आप लोगों को समझाने वाला हूँ, सिखाने वाला हूँ और दिखाने वाला हूँ कि पीसी बिल्ड कैसे किया जाता है। सब कुछ आपको सिखाऊंगा मैं, बहुत ही सिंपल सी गाइड होने वाली है ये। इस पूरे पीसी बिल्ड प्रोसेस में आपको कोई भी स्क्रू खोलना हो वो सारा का सारा काम इसी वाले स्क्रू ड्राइवर से हो जाएगा, जो फिलिप्स स्क्रू ड्राइवर बोलते हैं हम। एंड लेमेंस लैंग्वेज में बोलो तो ये चार मुंह वाला पेचकस होता है जो। तो अब आगे बढ़ते हैं एंड सबसे पहले हम ले लेते हैं यहाँ पर अपना Motherboard. तो Motherboard जो मैं यहाँ पर ले रहा हूँ वो है B five fifty Aorus Pro A C. तो इस Motherboard के बॉक्स के ऊपर ही हम Motherboard रख लेते हैं। अब सबसे पहला हमारा काम है इसके अंदर C P U install करना। तो C P U कुछ इस तरीके से दिखता है एंड यहाँ पर जो मैं C P U use कर रहा हूँ वो है AMD Ryzen 5 Pro 4650G। ये एक इंटीग्रेटेड G P U वाला C P U है, यानी कि एक A P U है जिसके साथ आप G P U नहीं भी लगाओगे तब भी डिस्प्ले आ जाएगी, आपका पीसी स्टार्ट हो जाएगा एंड सब कुछ नॉर्मली वर्क करेगा, आप गेम्स वगैरह सब कुछ खेल पाओगे। बट इस पीसी बिल्ड के अंदर हम अलग से एक G P U भी यूज करने वाले हैं। एंड Motherboard के ऊपर ये जो स्क्वायर सा स्लॉट है ये C P U के लिए होता है एंड इसके साथ में एक ये स्टिक होती है, इसको प्रेस करना है एंड then side में पुश करना है और ये ऐसे करके खुल जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो इस वाले कॉर्नर पर एक ट्रायंगल का निशान है, बाकी किसी भी कॉर्नर पर वो ट्रायंगल का निशान नहीं है। सीपीयू के ऊपर भी एक ट्रायंगल का सिंबल होता है। ये ट्रायंगल बाय the way दोनों साइड बना होता है, इस साइड भी बना होगा, मतलब उल्टी साइड भी और सीधी साइड भी। तो मैं आराम से इसको इस वाले ट्रायंगल से अलाइन कर दूंगा और बहुत ही पोलाइटली, बहुत ही आराम से इसको सिर्फ रख दूंगा ऊपर। कुछ इस तरीके से आप फील कर पाओगे कि जो सीपीयू है वो एकदम ढंग से इसके ऊपर, इस स्लॉट के ऊपर अलाइन हो गया है। इन सारे रैपर्स को रिड ऑफ हो जाता हूँ मैं, <laughs> ये उतारना भूल गया। ओके गाइस, सीपीयू को यहाँ पर अपनी जगह पर अपने स्लॉट पर रखने के बाद आपको सिंपली स्टिक को वापस पुश कर देना है एंड अब सीपीयू जो है वो अपनी जगह पर परफेक्टली लॉक हो चुका है। एंड उसके बाद हम चलते हैं स्टोरेज इंस्टॉल करने के लिए। मैं यहाँ पर पहले स्टोरेज इसलिए इंस्टॉल कर रहा हूँ because जो मैं स्टोरेज यूज़ कर रहा हूँ इसके अंदर वो एक M.2 SSD है, यानी कि वो Motherboard के अंदर ही स्क्रू इन होगी। एंड मैं जूम इन करके दिखाता हूँ कि इसको इंस्टॉल करने का जो स्लॉट है वो ये रहा। तो फटाफट से मैं इस वाले स्क्रू को ओपन करता हूँ। ओके, तो ये इस तरीके से कुछ निकल आता है। हीट सिंक को हटाने के बाद हमें एक स्क्रू और हटाना है जो कि है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो स्लॉट है इसके अंदर बेसिकली ये वाला जो पोर्ट है वो जाएगा। आप एक गाइस देख सकते हो इसके अंदर एक स्लिट है, ये यहाँ से थोड़ा सा डिवाइडेड है, तो उसी हिसाब से इस स्लॉट में घुसेगी। ऐसा नहीं है कि आप इसको उल्टी भी लगा दोगे। ओके, that's it. ये आपको एक टक की आवाज़ आएगी छोटी सी। ये छोटा वाला स्क्रू लेंगे हम गाइज जो हमने अभी यहाँ से निकाला था और उसको वापस स्क्रू कर देंगे।
हीट सिंक को भी हम वापस लगा देते हैं। कोई और N V M S S D भी इंस्टॉल करनी हो तो उसका जो प्रोसीजर है वो सिमिलर ही रहता है। बस हाँ, ये डिफरेंस हो सकता है कि जो आपका Motherboard है उसके अंदर इसके लिए हीट सिंक ना हो, तो अगर वो हीट सिंक नहीं है तो उसको सिंपली आप इंस्टॉल करने वाला जो स्टेप है वो स्किप कर देना। अब गाइस कर लेते हैं सीपीयू का कूलर इंस्टॉल, जो कि आएगा यहाँ पर। एंड ये जो स्टैंड ऑफ्स हैं इनको हमें रिमूव करना पड़ेगा एंड इनको सिंपली हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से अनस्क्रू कर देते हैं। ओके, तो कुछ इस तरीके से स्टैंड ऑफ्स निकल आएंगे। ये ध्यान रहे कि ये जो स्टैंड ऑफ्स हैं ये पीछे एक छोटी सी बैक प्लेट के साथ माउंटेड होते हैं, जो कि आप ये देख सकते हो ये निकल आई है। तो ये ध्यान रहे कि ये जब आप लगा रहे हो तो ये अपनी जगह पर इंटैक्ट है। तो इन चार होल्स के अंदर ये स्टैंड ऑफ वाली जो बैक प्लेट है वो चली जाती है। एंड अब इसके ऊपर हम CPU cooler install करते हैं। इसके ऊपर हीट सिंक पेस्ट ऑलरेडी लगी होती है, तो आपको अलग से सीपीयू के ऊपर लगाने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। सो CPU cooler install करने से पहले मैं एक बार Motherboard को ऐसे टर्न कर देता हूँ सो that मैं आप लोगों को डायरेक्शन समझा पाऊँ। बेसिकली CPU जो कूलर है उसको इंस्टॉल करने के लिए जो AMD का लोगो है वो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे होना चाहिए। ये वाला लोगो, ये तो फैन के अंदर है तो ये तो घूमता ही रहेगा। जो ऊपर वाला लोगो है वो आपके लेफ्ट हैंड साइड पे होना चाहिए, यानी कि ऐसे। एंड इस तरीके से हम सीपीयू को इंस्टॉल करेंगे। ओके, एंड अब आपको इन चार स्क्रूज को कसना है एक एक करके, बट उसका पैटर्न ध्यान रहे कि पहले ये वाला, फिर उसके अपोजिट, डायगनली अपोजिट, यानी कि ये वाला करेंगे, फिर ये वाला एंड then ये वाला। तो इसी तरीके से हल्का हल्का चारों को turn by turn screw in करेंगे सो that एक जगह पर ज़्यादा प्रेशर ना पड़े, हर जगह पर इक्वल प्रेशर पड़े। Then again वापस शुरू से साइकिल शुरू कर देंगे। That is it. अब ये प्रॉपरली टाइट हो चुका है CPU cooler. अब ये जो CPU fan की वायर है इसको CPU fan के हेडर में हम यहाँ पर लगा देंगे, जो कि यहाँ पर CPU के पास ही होना चाहिए जो भी आप Motherboard यूज़ कर रहे हो। एंड उसके ऊपर क्लियरली मेंशन्ड होता है CPU fan. And ये वायर को लगाने का तरीका भी बिल्कुल सिंपल है। इस वायर के ऊपर भी एक स्लॉट बना हुआ है, आप जो ये देख रहे हो, ये लाइंस इस ग्रे वाले स्लॉट के अंदर फिक्स हो जाएंगी। तो ऐसा नहीं है कि आप वायर को उल्टा लगा सकते हो, आप वायर को भी सिर्फ एक ही साइड से पुट इन कर सकते हो। अब बारी है गाइज हमारी रैम लगाने की, जो कि इन चार स्लॉट्स में से दो स्लॉट्स में से लगेगी। डुअल चैनल पैटर्न में उसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब डुअल चैनल क्या होता है, ये जो चार स्लॉट्स हैं इनकी नेमिंग ऐसे होती है A one, A two, B one, B two. तो आपको first of all A two और बी टू मेमोरी में अपनी जो रैम्स हैं, जो रैम स्टिक्स हैं वो इंस्टॉल करनी होती है, यानी कि इस वाले स्लॉट में और इस वाले स्लॉट में। और वो चीज़ क्लियरली मेंशन्ड भी होती है इन स्लॉट्स के ऊपर। जो रैम मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ गाइज वो आती है T force team group T force की तरफ से delta R G B RAM. And RAM install करने का तरीका भी बहुत सिंपल सा है। रैम का जो आप स्लॉट देख रहे हो इसके बीच में भी एक डिवाइडर है ये सिल्वर कलर का, एंड इस वाली साइड का जो स्लॉट है वो छोटा है, यहाँ का स्लॉट थोड़ा बड़ा है। सिमिलरली रैम के ऊपर भी एक डिवीजन है बीच में, जैसा कि आप देख सकते हो ये रही, एंड इसके भी एक साइड छोटी है और एक साइड बड़ी है। तो जो छोटी वाली साइड है वो छोटे स्लॉट के साथ अलाइन करो, बड़ी वाली साइड बड़े स्लॉट के साथ अलाइन करो। तो मैं पहले इन लॉक्स को थोड़ा सा साइड कर देता हूँ दोनों जगह से, एंड then उसको उस स्लॉट के ऊपर रख के हम उसके अंदर पुश कर देंगे। थोड़ा सा जोर लगेगा एंड एक टक की आवाज़ आएगी आप लोगों को, और रैम अपनी जगह पर बिल्कुल सही से है। दूसरी रैम इंस्टॉल कर लेते हैं फोर्थ स्लॉट में, यानी कि बी टू स्लॉट में। याद रहे दोनों साइड से भी पुश करना पड़ सकता है, सो that दोनों साइड के जो लॉक्स हैं वो अच्छे से टग हो जाएं। और अब मैं आप लोगों को इंस्टॉल करना सिखाता हूँ G P U. उसको इंस्टॉल करने का जो स्टेप है वो इस पूरी कॉन्ट्रैप्शन को, यानी कि इस पूरे तामझाम को Cabinet में लगाने के बाद आता है। बट मैं यहाँ पर आप लोगों को क्यों लगाना सिखा रहा हूँ, ताकि हम पोस्ट कर सकें। पोस्ट मतलब पावर ऑन सेल्फ टेस्ट। इसका मतलब कि अगर हम G P U यहीं पर लगा लें इसको Cabinet में लगाने से पहले, और अगर डिस्प्ले आ जाती है बिल्कुल सही से सब कुछ हो जाता है, बायोस में बूट अप हो जाता है हमारा पीसी, हमें तसल्ली हो जाएगी कि हमने जितना भी बिल्ड किया है ना वो बिल्कुल परफेक्ट है, एकदम सही से मक्खन तरीके से काम कर रहा है। एंड उसके बाद हम बेफिक्र होके उसको Cabinet में इंस्टॉल कर पाएंगे। और इस बिल्ड के अंदर जो हम G P U use कर रहे हैं वो है MSI की तरफ से MSI Ventus XS OC edition GeForce GTX 1650 Super। And इस G P U को आप इस वाले स्लॉट के अंदर लगाओगे जहां पर हमने अभी SSD install करी है, उसके ठीक साथ वाले स्लॉट में, जिसके ऊपर एक सिल्वर कलर की एल्यूमिनियम कोटिंग भी है। एंड इसके अंदर भी एक छोटा सा पार्ट है जहां पर ये छोटे वाला हिस्सा घुसेगा, और फिर ये लंबा वाला पार्ट है जहाँ पर ये लंबा वाला हिस्सा घुसेगा। यहाँ पर भी एक लॉक है, तो मेक श्योर कि ये लॉक भी जो है वो खुला हुआ हो। बस सिंपली इसको पुश कर देना है। इस बिल्ड के अंदर जो S M P S मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है कॉर्सेर की तरफ से सी वी फोर फिफ्टी। तो ये जो सबसे बड़ी केबल आपको दिख रही है एंड ये हमारे Motherboard के सबसे बड़े वाले स्लॉट के अंदर जाएगी जो कि यहाँ पर है। ये एक ही है, पावर सप्लाई में से एक ही तरीके का निकल रहा है, तो आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की नीड नहीं है कि कौन सी वायर इसके अंदर लगेगी। इसके अंदर आप देख सकते हो ये एक हुक दिया गया है, तो इसका मतलब कि ये जो हुक है, हुक वाली साइड है, ये बाहर की साइड आएगी, यानी कि ऐसे। उसके बाद हमें G P U को पावर देनी है, यानी कि यहाँ पर एक सिक्स पिन वाला हेडर लगेगा। जनरली PCIe लिखा होता है इस केबल के ऊपर। इसके अंदर भी एक हुक है जैसा कि आप देख सकते हो, तो ये वाला जो हुक है ये भी बाहर की तरफ आना चाहिए, मतलब ऊपर की तरफ आना चाहिए फ़ैन की साइड।
इस वाले स्लॉट के अंदर सीपीयू की केबल लगेगी एंड उसकी जो पिन्स हैं वो भी आप अलाइन कर लोगे। सबसे पहले जो वायर पहचानने का तरीका है वो यही है कि उस वायर के ऊपर लिखा ही हुआ है सीपीयू एंड इसके अंदर भी एक हुक है जो बाहर की तरफ ही आएगा, यानी कि इस साइड, तो इसको भी हम अलाइन कर लेते हैं एंड then इस हुक को भी नीचे पुश कर देते हैं एंड this is it. तो अब मैं कर देता हूँ एंगल चेंज बिकॉज मुझे आपको अपना मॉनिटर भी दिखाना पड़ेगा, तो एंगल चेंज करते हैं। अब पर्सनल पीसी है, ये मॉनिटर पड़ा है यहाँ पे एंड ये मैंने जो भी पीसी बिल्ड किया है वो रख दिया है यहाँ पे। एंड अब इसके अंदर मैं यहाँ पर पावर केबल लगा देता हूँ। ओके, ये अच्छे से लगा दिए मैंने। तो जब भी आप एक ऐसा पीसी बिल्ड कर रहे हो जिसके अंदर एक डेडिकेटेड G P U आपने लगाया है, तो हमेशा याद रखना कि वो इस वाले स्लॉट के अंदर ही काम करेगा, Motherboard के स्लॉट के अंदर डिस्प्ले नहीं आएगी। अगर G P U नहीं लगाया तो जो Motherboard के अंदर वाला एच डी एम आई पोर्ट है या फिर वी जी ए पोर्ट जो भी, वो यूज़ होगा। तो अब इस एच डी एम आई को मैं यहाँ पे प्लग इन कर देता हूँ। और बाय द वे आप सोच रहे होंगे कि ये Cabinet के अंदर तो है नहीं, तो मैं ऑन कैसे करूँगा। ऑन करने का तरीका भी काफ़ी सिंपल होता है। आप देख सकते हो Motherboard के ऊपर ये बड़ा सा एक स्लॉट होता है जहाँ पर काफ़ी सारी पिन्स होती हैं। तो जो ये वाले दो प्रॉन्ग्स हैं इधर वाले, इन दोनों को अगर मैं यहाँ पर एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से टच करवा दूंगा आपस में, तो ये पूरा पीसी टर्न ऑन हो जाना चाहिए। एंड पावर सप्लाई को first of all switch on कर देते हैं और आप देख सकते हो हर चीज़ घूमना स्टार्ट हो चुकी है। तो ये बहुत तसल्ली वाला मूवमेंट होता है अगर आप एक फर्स्ट टाइम पीसी बिल्डर हो। अब इस सबको हम Cabinet के अंदर लगाते हैं, तो पहले वो वाला प्रोसेस दिखाता हूँ आपको। उसके लिए सबसे पहला काम हम ऑब्वियसली ये करेंगे कि जो हमने पावर सप्लाई की वायर्स इनके अंदर टक करी हैं उनको हम रिमूव कर देंगे। थोड़ा सा हार्ड होता है इस वाले को निकालना क्योंकि ये काफ़ी बड़ा मोटा जैक होता है इसका, इसलिए इसको निकालने के लिए आपको थोड़ा सा दम लगाना पड़ेगा। घबराना मत, ये मत सोचना कि टूट जाएगा। Cabinet भी आप कोई भी यूज़ कर सकते हो, सेम तरीका ही होता है। मैं यहाँ पर अगेन एक कॉर्सर की तरफ से आने वाला Cabinet यूज़ कर रहा हूँ। इन्हें कहते हैं स्टैंड ऑफ। तो ज़रूरी नहीं है कि ये प्री इंस्टॉल्ड आए Cabinet में, हो सकता है Cabinet के साथ कोई बॉक्स आए उसके अंदर हो और आपको इंस्टॉल करने हो। सिंपली ये आप हाथ से इनको टाइट कर सकते हो स्क्रू की तरह। ये एक दो तीन चार पाँच छः। तो Cabinet के अंदर इस कॉन्ट्रैप्शन को लगाने से पहले मैं यहाँ पर G P U जो है उसको निकाल लेता हूँ। ओके, प्रो टिप, Motherboard लगाने से पहले एक बात ध्यान रखना, ये बैक प्लेट जो होती है ना, ये बहुत सारे मदरबोर्ड्स में अलग से लगानी पड़ती है। क्योंकि मेरे पास जो Motherboard है वो थोड़ा हाई एंड Motherboard है, इसलिए इसमें लगी लगाई आई है ये ब्लैक कलर की, ये लगाना ज़रूरी है। और ये पहले लगाना Motherboard लगाने से, अगर आपके Motherboard में ऐसी बैक प्लेट बिल्ट इन नहीं है तो। सो, बहुत ही आराम से ये अलाइन हो जाएगा अपने आप ही। एंड उसके बाद हम इसके स्क्रूज जो है वो टाइट कर देंगे, नथिंग एल्स। बहुत सिंपल है। ओके, अब टाइम आ चुका है Cabinet का आ, सारा तामझाम इसके साथ लगाने के लिए, मतलब कि Cabinet के ऊपर जो बटन है, जो एलईडीज़ हैं, तो इसीलिए अब ये वाली वायर एक एक करके Motherboard में लगाते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये वाली वायर लेनी है जिसके ऊपर मेंशन्ड है एच डी आउट, और ये एच डी आउट वाली वायर आपको इस वाले पोर्ट के अंदर लगानी है। एंड इसको अलाइन करने का तरीका भी बहुत सिंपल है। आप देख सकते हो कि जो इसके अंदर पिन्स हैं उसमें नीचे वाली रो में एक मिसिंग है पिन, और सिमिलरली इसके अंदर भी एक मिसिंग पोर्ट है। तो हम मतलब कि मिसिंग वाली जो रो है उसको नीचे रखेंगे एंड then इसके अंदर प्लग इन कर देंगे। उसके बाद मॉडर्न कैबिनेट्स में ना कन्वीनियंस के लिए काफ़ी सारे आगे के यूएसबी पोर्ट्स को एक साथ कन्वीनियंटली जोड़ने के लिए ये वाला वायर होता है। तो अगर आपके Cabinet में भी ऐसी वायर है तो उसको सिंपली हम ये वाला जो हेडर है इसके अंदर सिंपली इस वायर को लगा देंगे एंड इसके पिन्स भी इसी तरीके से अलाइन होंगी कि जो नीचे वाली रो है उसमें फर्स्ट पिन जो है वो नहीं है, वो मिसिंग है। तो इसमें भी आप देख सकते हो जो हेडर्स हैं, जो पोर्ट्स हैं, उसमें एक पिन लगाने की जगह कम है यहाँ पे, तो उसको हम इस तरीके से अलाइन कर देंगे। यहाँ पर हमें Cabinet की ये छोटी छोटी वायर्स जो होती हैं, छोटे छोटे हेडर्स वाली जो वायर्स होती हैं, ये इस जगह लगनी है। तो घबराओ मत, ये मैं आपको सिखा रहा हूँ कैसे करना है, बट अगर नहीं समझ आए तो जो आपका Motherboard है उसके साथ एक मैनुअल मिला होगा, उसके साथ प्रॉपरली समझा जाता है कि ये चीज़ें, ये वाली जो वायर्स होती हैं, ये इनमें कौन कौन से पिन्स में लगनी है। तो सबसे पहले हम लगाएंगे ये पावर एलईडी वाली, ये पहली पिन और उसके साथ वाली यहाँ पर लगेगी पावर एलईडी का प्लस और फिर उसके बाद पावर एलईडी का माइनस, पॉजिटिव और नेगेटिव एंड। पावर एलईडी जो है आप देख सकते हो वो इधर लिखा है, तो ये साइड इधर रहने वाली है, मतलब ये लगा दिया प्लस और उसी के साथ में नेगेटिव वाली है जैसा कि आप देख सकते हो। अब इसको भी लगा देता हूँ उसी के साथ वाले में। ये लग गई है पावर एलईडी की वायर्स और उसके बाद हम लगाते हैं पावर स्विच की वायर्स, और वो उन दोनों के साथ में जो प्रॉन्ग्स हैं, मतलब कि ये वाला और ये वाला, इनके अंदर लगेगी। और यही वो वाले प्रॉन्ग्स हैं जिनको हमने स्क्रू ड्राइवर से टच करवाया था, तो पोस्ट के दौरान ये पूरा सिस्टम ऑन हो गया था। ये बाहर की तरफ रहेगी जहाँ पर ये लिखा हुआ है पावर स्विच, तो इसको हम बाहर की तरफ रखेंगे एंड then इसको अंदर लगा देते हैं। उसके बाद हम लगा देते हैं रीसेट स्विच वाली वायर्स, जो कि ठीक पावर स्विच वाली वायर्स के नीचे दो जो प्रॉन्ग्स हैं उनके अंदर लगेंगी। एंड बाकी वायर्स की तरह इसका भी जो रीसेट स्विच जहाँ पर लिखा हुआ है वो वाला फेस इधर की तरफ रहेगा, ना कि इधर की तरफ। एंड लास्टली हम लगाएंगे H D D L E D, जो कि नीचे वाली रो में सबसे पहली दो पिन्स के अंदर लगेंगी। एंड उनका भी जो फेस है जहाँ पर ये लिखा हुआ है H D D L E D, ये सामने की तरफ यानी कि इधर की तरफ रहेगा, ऊपर की तरफ। बस एक चीज़ रह गई है जो कि है ये फ़ैन। फैंस के काफ़ी सारे हेडर्स हैं इस Motherboard के ऊपर, तो उनमें से किसी में भी आप इसको लगा सकते हो जहाँ तक कन्वीनियंटली इसकी वायर पहुँचती है। ओके, अब फाइनली टाइम आ चुका है G P U install करने का इस Motherboard के ऊपर। आपके पास जो Cabinet है, हो सकता है कि उसके अंदर यहाँ पर एक प्लेट हो, जैसे कि आपको ये वाली प्लेट दिख रही है, एक प्लेट यहाँ पर भी हो, तो उसको आपको रिमूव करना पड़ सकता है। एंड वो भी बिल्कुल सिंपल तरीके से अनस्क्रू हो जाएगी, उसका स्क्रू खोल देना एंड then उसको बाहर की तरफ पुश कर देना, वो टूट के ही निकलती है। ये मत सोचना कि आपने कुछ ख़राब कर दिया Cabinet में, वो टूटेगी एंड then अलग हो जाएगी। एंड उसके बाद आप सिंपली मेक श्योर कि ये लॉक खुला हुआ है एंड then simply जैसे हमने पहले लगाया था G P U को, इसको जेंटली हम पुश कर देंगे, आपको एक टक की आवाज़ भी सुनाई देगी।
इस तरीके से। इसका मतलब ये अच्छे से फिट हो चुका है। एंड आपको मैं अगर दिखाऊं तो ये थोड़ा सा Cabinet से बाहर भी निकलेगा इस तरीके से। अब इसको अपनी जगह पर फिक्स करने के लिए हम एक स्क्रू ले लेते हैं और उसको यहाँ पर लगा देते हैं इस वाली जगह पे। अगर आपका ज़्यादा बड़ा ग्राफिक्स कार्ड है, ज़्यादा बड़ा G P यू है, तो हो सकता है कि आपको एक प्लेट लगानी पड़े पूरी यहाँ पर, जो प्लेट आपको या तो Cabinet या फिर G P यू के साथ सप्लाई होगी। अब फाइनली टाइम है हमारी पावर सप्लाई लगाने का, तो उसको भी लगा लेते हैं। जब आप पावर सप्लाई लगाओगे तो मेक श्योर कि ये जो वायर्स निकलने वाला जो पार्ट है, जहाँ से वायर्स निकल रही हैं इसकी, ये होल के पास रहे। यानी कि जो पावर सप्लाई है इसको मैंने ऐसे लगाना है इस तरीके से। और पावर सप्लाई को अपनी जगह पर लगाने से पहले ये सारी की सारी वायर्स इस होल से निकाल लो, खासकर तब जब आपकी जो पावर सप्लाई है वो इस तरीके की है, यानी कि मॉड्यूलर बिल्कुल भी नहीं है। हम इनको यहाँ पर टाइटन अप कर देंगे। तो इन सभी वायर्स को आगे लेके आने के लिए बहुत सिंपल सी चीज़ आपको फॉलो करनी है। ये जो 24 पिन कनेक्टर है ये यहाँ पर है, तो इसके साथ जो ये होल है मैं इसके थ्रू 24 पिन कनेक्टर वाली वायर को रन करवा के इसमें यहाँ पर सिंपली प्लग इन कर देता हूँ, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी। ओके, अब हमें लगाना है C P U वाला कनेक्टर जो कि 8 पिन कनेक्टर है, सबसे कॉर्नर में ये रहा। इसको कनेक्ट करने के लिए वायर यहाँ से ही निकालनी पड़ेगी और वो दिखेगी भी, बट कोई बात नहीं, एक आधी वायर तो यार दिखेगी, सारी वायर्स तो एकदम हाइड नहीं हो सकती हैं, खासकर जब आपके पास ऐसा बजट Cabinet हो तो। एंड अब हमें लगाना है G P U का केबल। तो ये जो एक्स्ट्रा वायर्स पीछे बच गई हैं इनको हम सिंपली एक साथ केबल टाई की मदद से टाई कर देते हैं। एंड अब लगा देते हैं इसका फ्रंट पैनल और इसको भी स्क्रू लगा के टाइट कर देते हैं। And it's done. PC build हमारा तैयार हो चुका है। बट पीसी स्टार्ट करने से पहले आपने भी एक चीज़ नोट करी होगी कि मैं रैम लगाना भूल गया हूँ, एंड आपने throughout the PC build process वो चीज़ नोट भी करी होगी कि भाई रैम कहाँ गई, बट रैम मैंने एक्चुअली निकाल ली थी, तो इसलिए पहले रैम लगा देता हूँ एंड then उसके बाद पीसी स्विच ऑन करते हैं। सबसे पहले तो पावर केबल लगा लेते हैं, उसके बाद हम लगा लेते हैं H D M I cable and then ethernet cable. Keyboard जो है वो मेरा यूएसबी कनेक्शन वाला है, इसलिए यहाँ पर लगा लेता हूँ, और माउस के लिए मैं लॉजिटेक का जो है वो रिसीवर लगा लेता हूँ यहाँ पे। अब मैं यहाँ पर इसका बटन प्रेस करूँगा तो technically it should fire up and ये ऑन हो जाना चाहिए। ऐसा आपके साथ भी हो सकता है कि आप पावर बटन दबाओ और वो ऑन ना हो। उसका बहुत सिंपल सा रीज़न ये है, घबराना नहीं है, दिल पे हाथ रखना है, बोलना है ऑल is well, <laughs> और सिंपली पीछे जाकर S M P S का स्विच चेक करना है कि वो आपने ऑन किया है या फिर नहीं। एंड बेसिकली विंडोज़ 10 इंस्टॉल करने के लिए आपको एक Bootable Pen Drive बनाना होता है। तो आप किसी फ्रेंड की हेल्प ले सकते हो या फिर किसी कैफ़े में जाके, साइबर कैफ़े में जाकर यूज़ कर सकते हो, या फिर अपने किसी रिलेटिव का पीसी लेकर ये काम कर सकते हो। ये मेरा जो पर्सनल पीसी है जो मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ उसके अंदर ही मैंने इसको रिकॉर्ड किया है। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर जाना है, ये ऑफिशियल माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट है, इसका लिंक आपको यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ से जाकर आप इस पर क्लिक करो एंड आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे। यहाँ पर जो डाउनलोड टूल वाला ऑप्शन है उसको डाउनलोड कर लेंगे। तो इसको डाउनलोड करते ही ये सिंपल छोटा सा टूल है, इसको यहाँ पर आप क्लिक कर दो एंड ये ओपन हो जाएगा। इसको येस क्लिक करके ओपन कर दो एंड then उसके बाद इसका जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन है उसको चूज़ करके जो भी स्टेप्स आ रहे हैं उनको फॉलो करो एंड मेक श्योर कि आपने जो Pen Drive है वो प्लग इन कर रखा हो। एंड अगर आपने दो तीन स्टोरेज डिवाइसेस प्लग इन कर रखे हैं, जैसे कि एक हार्ड डिस्क अलग से एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या फिर दो तीन पेन ड्राइव्स, तो मेक श्योर कि आप जिस वाले को बनाना चाहते हो उसी को चूज़ करो, because ये पूरा फॉर्मेट कर देगा उस Pen Drive को। तो अब इसको चूज़ करने के बाद जब आप नेक्स्ट क्लिक करोगे तो ये अपने आप विंडोज़ 10 का जो सेटअप है जो आप चूज़ करोगे यहाँ पर 64 बिट का, वो डाउनलोड भी कर लेगा और इसको एक Bootable Pen Drive में भी बना देगा। आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ ये नेक्स्ट क्लिक करना है and around 15 to 20 minutes में depending upon the internet speed ये आपका Bootable Pen Drive तैयार कर देगा। तो आपको अपने Motherboard के बायोस मेन्यू के अंदर जाना है और उसके अंदर जाने के लिए आपको अपने कीबोर्ड पे स्टार्ट होते ही, जैसे ही आपका विंडोज़ बूट हो रही है तो वहाँ पर लिखा हुआ जाता है, जनरली डिलीट की होती है, अगर आप उस डिलीट की को बार बार प्रेस करते रहोगे तो आप इस बायोस मेन्यू के अंदर आ जाओगे। तो जो मैंने रैम यहाँ पर यूज़ करी है जो कि आती है टी फोर्स की तरफ से डेल्टा आर जी बी रैम, उसकी क्लॉक स्पीड मैक्सिमम है थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़। बट आप यहाँ पर देख पा रहे हो, मैं आपको यहाँ पर जूम इन करके दिखाता हूँ कि अभी यहाँ पर जो क्लॉक स्पीड है रैम की वो आप देख सकते हो दिखा रहा है चौबीस सौ छः पॉइंट सेवन टू, यानी कि two thousand four hundred six megahertz. और ये हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए थ्री थाउजेंड मेगाहर्ट्ज़। तो उसको एनेबल करने के लिए ही आजकल मदरबोर्ड्स के बायोस मेन्यू के अंदर ही XMP प्रोफाइल एनेबल करने का ऑप्शन होता है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो गाइस, इस वाले Motherboard के अंदर लिखा हुआ आ रहा है XMP disabled. तो यहाँ पर मैं जैसे ही या तो माउस से क्लिक करूंगा या फिर मैं स्पेस बार भी प्रेस कर सकता हूँ कीबोर्ड पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो XMP प्रोफाइल एक्टिवेट हो जाएगी, जिसके अंदर हमारे डी डी आर फोर मतलब कि रैम की जो स्पीड है वो 3000 मेगाहर्ट्ज़ हो चुकी है, जो कि उसकी मैक्सिमम स्पीड है मेरे रैम की। ध्यान रहे मैं यहाँ पर ओवरक्लॉक नहीं कर रहा हूँ रैम को, ओके। सो अब हमें सिंपली क्या करना है, जो राइट हैंड साइड में मेन्यू आ रहा है एग्जिट वाला, हो सकता है आपके Motherboard में कहीं डिफरेंट जगह पर आया आपके वाले बायोस के अंदर, बट कहीं ना कहीं ज़रूरी एग्जिट मेन्यू आ रहा होगा। तो इसके अंदर एक ऑप्शन है second last option save and exit, हमें सिंपली उसी को प्रेस करना है। इसका मतलब कि ये जो XMP प्रोफाइल हमने यहाँ पर चेंज करी है अभी, ये वाली सेटिंग सेव हो जाएंगी एंड दोबारा से हमारा जो कंप्यूटर है वो बूट अप होने लग जाएगा, मतलब रीस्टार्ट होने लग जाएगा। एंड गाइस इस बारी जब आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट हो रहा होगा तो आपको कीबोर्ड के ऊपर कोई भी की प्रेस नहीं करनी है, डिलीट, F8 वगैरह कुछ प्रेस नहीं करना है। एंड आपका जो कंप्यूटर है वो अपने आप एक विंडोज़ इंस्टॉलेशन मेन्यू में बूटअप हो जाना चाहिए, क्योंकि हमने इसके अंदर लगा रखी है एक Bootable Pen Drive. तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये लोडिंग का आएगा साइन एंड then इस ब्लू कलर की स्क्रीन पर यहाँ पर ये विंडोज़ इंस्टॉलेशन का जो मेन्यू है उसके अंदर आपका जो पीसी है वो बूट हो जाना चाहिए। एंड विंडोज़ इंस्टॉल करना गाइज मतलब बच्चों का क्या, न्यू बॉर्न बेबीज का खेल <laughs> हमको सिंपली यहाँ पर फर्स्ट स्टेप के अंदर नेक्स्ट क्लिक करना है and then install now. And उसके बाद यहाँ पर हमारे पास ये वाली विंडो आ जाएगी जहाँ पर आपको की डालनी है। तो अगर आपने विंडोज़ की परचेज कर रखी है कहीं से तो आप वो इनपुट कर सकते हो। अदरवाइज जो विंडोज़ 10 होती है गाइज वो टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट आप माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो, जैसे कि अभी हमने कर रखी है इसके अंदर। एंड इसके सारे फीचर्स को यूज़ करने के लिए, खासकर जो इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं उसको यूज़ करने के लिए हमें कोई भी प्रोडक्ट की नहीं चाहिए होती है। उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कस्टमाइजेशन वाले जो फीचर्स होते हैं, मतलब कि जो लुक्स वगैरह चेंज करने के फीचर होते हैं, जैसे कि वॉलपेपर चेंज करना या फिर थीम चेंज करना, सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ें आप नहीं कर सकते हो। अदरवाइज सारे सिक्योरिटी अपडेट्स आते हैं उसके अंदर भी, सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो होती हैं, इंपॉर्टेंट फीचर्स जो होते हैं, वो सब चीज़ें आप यूज़ कर सकते हो प्रॉपर जेन्युइन ओरिजिनल विंडोज़ की तरह। तो यहाँ पर हम सिंपली ये बीच वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे, I don't have a product key. And उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट विंडो है वो आ जाएगी विंडोज़ का वर्जन चूज़ करने वाली कि आपको कौन सा वेरिएंट चूज़ करना है। बेसिकली विंडोज़ 10 प्रो चूज़ करो एंड आप जो है इसको यहाँ पर नेक्स्ट क्लिक कर सकते हो। यहाँ पर हम कर देंगे I accept the licence and next. उसके बाद यहाँ पर गाइस दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। जो पहले वाला ऑप्शन है वो तब रेलेवेंट होता है जब आपके कंप्यूटर के अंदर ऑलरेडी विंडोज़ डली हुई है और आप एक फ्रेश कॉपी दोबारा से डालना चाह रहे हो, बट आप ये चाहते हो कि आपकी जो फाइल्स हैं, जो सेटिंग्स हैं, वो सब कुछ वैसे की वैसे ही रहे, तो पहला वाला ऑप्शन आपको तब चूज़ करना है। बट हम तो यहाँ पर एक न्यू पीसी बिल्ड कर रहे हैं और हमने जो यहाँ पर M dot two S S D use करी है वो बिल्कुल फ्रेश है, तो उसके लिए मैं यहाँ पर सेकंड ऑप्शन चूज़ करूँगा, कस्टम वाला, जहाँ पर लिखा हुआ है इंस्टॉल विंडोज़ ओनली और कुछ भी बैकअप नहीं बनाएगी विंडोज़। जो भी आपने हार्ड डिस्क या फिर एसएसडी या फिर M dot two S S D use करी हुई है वो पूरी फॉर्मेट हो जाएगी नीचे वाले ऑप्शन से। तो मैं यहाँ पर गाइस सेकंड ऑप्शन चूज कर लेता हूँ एंड जैसे ही हम कस्टम पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो हमारी फ्रेश डिस्क लगाई थी, जो भी हमने एसएसडी या फिर हार्ड डिस्क जो भी लगाई होगी, उसकी जितनी टोटल स्पेस है वो यहाँ पर दिखा रहा होगा। एंड हमें यहाँ पर एक न्यू पार्टीशन क्रिएट करना है, तो यहाँ पर जो आपको न्यू का ऑप्शन दिख रहा है जिसके आगे एक येलो कलर का सन बना हुआ है उस पर क्लिक कर लेना है। एंड यहाँ पर हमारे पास टोटल जितनी स्पेस है उस ड्राइव के अंदर वो यहाँ पर आ जाएगी एमबीज में। तो इसको हमने अपनी मर्जी से पार्टीशन कर लेना है। फॉर एग्जांपल आप ढाई सौ ढाई सौ जी बी के चार पार्टीशन भी कर सकते हो, वन टेराबाइट की ड्राइव है तो, या फिर आप पाँच सौ जी बी के दो पार्टीशन भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर पाँच सौ जी बी के दो पार्टीशन कर लेता हूँ इस वीडियो के लिए। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करता हूँ अप्लाई, तो आपको एक छोटा सा वार्निंग मैसेज आएगा, to ensure that all the Windows features work correctly Windows might create additional partitions for system files. तो इसको हमने सिंपली ओके कर देना है, घबराना नहीं है गाइस इससे। तो आप देख सकते हो गाइस अब ये जो ऊपर के दो पार्टीशंस हैं ये विंडोज़ ने खुद ही क्रिएट कर ली हैं। जो तीसरा पार्टीशन है वो अभी हमने बनाया है, तो जिसको हमने 500 जीबी यहाँ पर इनपुट किया था तो वो 488 जीबीज मिला है हमें। और ये जो लास्ट वाला पार्टीशन है ये अनएलोकेटेड स्पेस है, मतलब इसको हमने कुछ भी नहीं किया है, तो इसको भी हम एक पार्टीशन में क्रिएट कर लेंगे। तो अप्लाई, एंड आप देख सकते हो अब ये हमारे पास दो ड्राइव्स मिल गई हैं हमें। ये दोनों जो है ऊपर वाली, इनको हम नहीं छेड़ सकते हैं। तो मैं ये 488 जीबी वाली जो है इसके अंदर जो है मैं विंडोज इंस्टॉल कर देता हूँ। तो हम यहाँ पर करते हैं नेक्स्ट।
एंड अब ये सिंपली विंडोज इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएगी। एंड क्योंकि ये एक M.2 SSD है तो बहुत फास्ट स्पीड होती है विंडोज इंस्टॉल होने की भी। और आप देख सकते हो गाइस कितनी जल्दी जल्दी ये परसेंटेज इंक्रीज हो रही है। मुझे लग रहा है ये टाइम लैप्स करने की भी नीड नहीं पड़ेगी मुझे। अभी लिटरली एक मिनट भी नहीं हुआ और ये जो फाइल्स रेडी वाला होता है ये हो भी चुका है। मतलब कि यही जो होता है सबसे ज़्यादा टाइम लगाता है स्टेप, सेकेंड स्टेप जो होता है। ओके, तो अब आपका जो पीसी है वो रीबूट होगा। और याद रहे कि आपको वो जो Bootable Pen Drive है उसको लगा कर रखना है, उसको हटाना नहीं है अभी। तो यहाँ पर ये आ जाएगा let's start with region, India आ गया है लिस्ट में, येस। कीबोर्ड लेआउट भी यहाँ पर हम इंग्लिश इंडिया ही चूज़ कर लेते हैं, नहीं कर देते हैं इसको, आप स्किप कर सकते हो या फिर ऐड अनदर लेआउट भी कर सकते हो। तो how would you like to setup, setup for personal use obviously, तो हम नेक्स्ट कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप अपने माइक्रोसॉफ्ट के अकाउंट से साइन अप कर सकते हो जो आपने कभी स्काइप में बनाया होगा या फिर कहीं और। बट अगर आप नहीं चाहते तो यहाँ पर आप सिंपली ऑफलाइन अकाउंट पे क्लिक करके इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हो। और यहाँ पर आप सिंपली अपना जो कंप्यूटर जब स्टार्ट होता है तो जो अकाउंट नेम लिखा होता है वो यहाँ पर पुट कर दोगे। मैं यहाँ पर फॉर एग्जांपल टी के पुट कर देता हूँ। पासवर्ड जो है वो आप प्रोटेक्ट कर भी सकते हो, अदरवाइज नहीं भी कर सकते हो। मैं यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट कर देता हूँ। और चूज़ प्राइवेसी सेटिंग्स है, इनमें से आप गाइस जो भी चीज़ चाहते हो आपका कंप्यूटर एक्सेस कर सके वो करने दो, लोकेशन वगैरह। अदरवाइज़ आप चाहते हो कि कुछ भी ना करे तो आप इन सबको नो भी कर सकते हो। वैसे इन सबको ऑन रखने में भी कोई हार्म नहीं है, तो मैं यहाँ पर सिंपली एक्सेप्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर ये माइक्रोसॉफ्ट का जो एआई है, एआई असिस्टेंट है, कॉर्टाना, जैसे सीरी होता है आईओएस में या फिर एलेक्सा होता है अमेजोन का, उसको भी आप यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो। अदरवाइज़ मैं तो नहीं यूज़ करता, तो मैं यहाँ पर नॉट नाउ कर देता हूँ। This might take several minutes और हो सकता है कि इस प्रोसेस में आपका जो पीसी है वो रीस्टार्ट भी हो। तो गाइज आप देख सकते हो हमारा फर्स्ट बूट जो है वो सक्सेसफुली हो चुका है। एंड कुछ इस तरीके से आपको अपनी ब्रांड न्यू विंडोज़ की जो फर्स्ट स्क्रीन है वो देखने के लिए मिलेगी। एंड यहाँ पर जनरली सारे जो ड्राइवर्स वगैरह हैं, डिस्प्ले ड्राइवर्स, ऑडियो ड्राइवर्स, वो ऑलरेडी विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर ही लेती है। बट फिर भी अगर कुछ नहीं इंस्टॉल हुआ होगा तो वो पॉपअप हो जाएगा यहाँ पर, एंड then उनको भी आप सिंपली नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर सकते हो। एंड सबसे पहला <laughs> काम जो आप करोगे वो है गूगल क्रोम इंस्टॉल करना। एक एपिक गेम्स का स्टोर करके दिखा देता हूँ गाइज आप लोगों को मैं यहाँ पर, एंड दूसरा मैं आप लोगों को यहाँ पर स्टीम डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो guys top right hand side corner पे गेट एपिक गेम्स का जो ये आ रहा है बटन, इस पर क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद आपके पास एक छोटा सा इंस्टॉलर जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको इंस्टॉल कर लेते हैं फटाफट से। तो फाइनली गाइस हम यहाँ पर एपिक स्टोर की जो बूट स्क्रीन है उस पर आ चुके हैं। तो मैं यहाँ पर अपने अकाउंट में साइन इन कर लेता हूँ। एंड उससे पहले मैं आप लोगों को एक बार स्टीम भी इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। तो स्टीम इंस्टॉल करने का भी बिल्कुल सिंपल तरीका है, जैसे कि अभी हमने एपिक गेम्स वाला इंस्टॉल इंस्टॉल किया था। तो हम यहाँ पर कर लेते हैं स्टीम।
तो देख सकते हो गाइज आप जो स्टीम की फर्स्ट स्क्रीन है उसमें भी यही आ गया कि या तो आप क्रिएट न्यू अकाउंट कर सकते हो या फिर लॉगिन कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर मैंने अपने स्टीम स्टोर में लॉगिन कर लिया है एंड उसके बाद जो भी मेरी गेम जितनी भी मैंने परचेज़ कर रखी हैं, चाहे मैंने किसी भी कंप्यूटर पर परचेज़ कर रखी हो, वो सारी की सारी मैं यहाँ पर भी इंस्टॉल कर सकता हूँ। तो जब मैं यहाँ पर लाइब्रेरी पे क्लिक करूँगा, जो कि ऊपर से सेकेंड ऑप्शन है, उसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में जितनी भी गेम्स मैंने अभी तक परचेज़ करी हैं या फिर जो फ्री गेम्स मैंने कभी भी इंस्टॉल करी होंगी स्टीम के ऊपर, वो सारी आ रही हैं। तो Brawlhalla, Counter Strike, Fall Guys, Getting Over It, ये सारी गेम्स मैं इंस्टॉल कर सकता हूँ। अदरवाइज़ मैं यहाँ पर स्टोर के अंदर जाके गेम्स को परचेज भी कर सकता हूँ। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक बार GTA 5 सर्च कर लेता हूँ एंड उसके बाद आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर आ चुका है पेज GTA 5 का। एंड आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर 2099 यानी कि इक्कीस सौ रुपये की यहाँ पर हमें ये गेम परचेज़ करने को मिल रही है। तो आप जब इसको ऐड टू कार्ट करोगे तो आपके पास यहाँ पर परचेज़ करने का और पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। उस हिसाब से आप यहाँ पर GTA या फिर कोई भी गेम इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर मैंने अपने एपिक स्टोर में भी लॉगिन कर लिया है अपने एपिक गेम्स अकाउंट के थ्रू ही। एंड इसके अंदर भी सिमिलर तरीके से ही जैसे मैंने स्टीम में किया था, जो जो भी गेम्स मैंने अभी तक खरीद रखी हैं, चाहे वो फ्री हो या फिर पेड हो, वो सारे की सारी मैं इस कंप्यूटर के अंदर भी इंस्टॉल कर सकता हूँ। तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में लाइब्रेरी का जो ऑप्शन आ रहा है उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो गाइस ये सारी की सारी गेम्स मैं एक्सेस कर सकता हूँ। या फिर अगर मुझे कोई गेम खरीदनी हो तो मैं यहाँ पर स्टोर में जाकर कोई भी गेम अपनी मर्जी से अपने बजट के हिसाब से परचेज कर सकता हूँ। एक बार यहाँ पर भी देख लेते हैं कि GTA 5 कितने की मिल रही है। प्रीमियम एडिशन मिल रहा है एपिक स्टोर पर 2321 का, यानी कि 2300 रुपये का। काफ़ी सारी गेम्स वाकई में ऐसी होंगी जो दोनों ही स्टोर्स पर अवेलेबल होंगी और उनके प्राइसेस भी हो सकता है वेरी करे। तो आप अपने हिसाब से जिस भी स्टोर पर आपको सस्ती गेम्स मिल रही हैं आप इंस्टॉल कर सकते हो। So this is it guys, I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड मैंने हर एक स्टेप बता दिया है कि आपको एक नया पीसी बिल्ड करना है अगर गेमिंग पीसी 2021 में तो क्या-क्या स्टेप्स हो सकते हैं और उन स्टेप्स में क्या-क्या गलतियां भी आप कर सकते हो, ये भी मैंने बताया है, जो आपको शायद और कोई भी नहीं बताएगा यूट्यूब के ऊपर। तो I think ये गाइड आपको अच्छी लगी होगी, सिंपल लगी होगी एंड आपके अंदर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा कि आप भी खुद एक पीसी बिल्ड कर सकते हो। अगर आपको वाकई में ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, इतना एफर्ट किया है वो अच्छा लगेगा मुझे अगर आप लाइक भी करोगे तो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आडियोस।